सो फ्रेंड्स, मुझे जो है इंस्टाग्राम पर उसके बाद ईमेल्स थ्रू काफ़ी मैसेजेस आया कि भाई हमारे साथ एक प्रॉब्लम हो रहा है। अब वो प्रॉब्लम क्या है कि हमारे जो रील्स है वो वायरल बिल्कुल नहीं हो रहा है, हमने बहुत अपलोड करके देख लिया है। तो गाइज 101% मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ, अगर आपने ये वीडियो पूरे के पूरे देख लिया ना तो 101% गारंटी कह रहा हूँ कि आपका रील्स वायरल होने से कोई नहीं रोक सकता। आज के इस वीडियो में तीन धांसू ट्रिक्स बताऊंगा, ये तीनों के तीनों जो है आपको अप्लाई करना होगा। इसके बाद फिर देखना रिजल्ट क्या होता है। तो चलिए फिर एक एक करके हम देख लेते हैं। सबसे पहला है कि टाइम, हमें सबसे बेस्ट टाइम कैसे चुनना होगा, किस टाइम पर हमें अपलोड करना चाहिए रील्स को, तभी जाके वो वायरल होगा। देखिए आप लोग जो है इंस्टाग्राम पर जो बड़े-बड़े जो पेज है, जिनका बड़े-बड़े अकाउंट यानी कि मिलियन में जो फॉलोअर्स है, उनको आपको क्या करना है, फॉलो करना है। वो जब भी वीडियो अपलोड करेंगे आपको तभी वीडियो अपलोड करना है, यानी कि 2-3 मिनट बाद आपको वीडियो यानी कि रील्स जो होता है वो अपलोड करना है। अभी आपको पता कैसे चलेगा कि वो अपलोड कब कर रहा है, तो देखिए आपको सबसे पहले उनको फॉलो करना है। उसके बाद आपको जो है ऊपर एक नोटिफिकेशन का आइकन मिल जाता है, वहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको सारे के सारे जो है अनेबल कर देना है। तो वो जब भी रील्स अपलोड करेगा आपके पास तुरंत मैसेज आ जाएगा, यानी कि तुरंत नोटिफिकेशन आ जाएगा कि इन्होंने अभी एक रील्स अपलोड किया है। उसके 1-2 मिनट बाद आपको भी अपलोड कर देना है, ठीक है। तो ये क्या है कि जब भी आप देखोगे कि वो रील्स जैसे अपलोड करता है उनके तुरंत जो है व्यूज आने लगता है, तो आपको भी तुरंत उसके बाद ही अपलोड करना है, ठीक है। चलिए ये हो गया हमारा सबसे बेस्ट अपलोड करने का टाइम कि कैसे पता करें। अभी आप लोगों को तो पता चल गया। कभी-कभी आपने देखे होंगे कि आप लोग जो है कभी भी अपलोड कर देते हो तो कोई भी 1-2 रील जो है वायरल हो जाता है, लेकिन कभी-कभी जो है वायरल नहीं होता है। तो पीछे इसका एक ही रीज़न है कि भाई वो जो अपलोड कर रहे हैं ना वो बेस्ट टाइम हमें चुनना होगा। तो इस तरह से आप लोग बेस्ट टाइम चुनिए, सबसे बड़े-बड़े जो पेज है उनको फॉलो करिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके रखिए। जब भी अपलोड करते हैं आपको 1-2 मिनट बाद आपको भी अपलोड कर देना है। उस वक्त जो है बेस्ट टाइम होता है, आपका रील्स वायरल जरूर होगा। नंबर 2, अभी देखिए कोई किसी किसी का रील्स जो होता है बिना टैग्स के वायरल हो जाता है, हैशटैग्स के, और किसी किसी का हैशटैग्स डालने के पर भी वायरल हो जाता है, यानी कि दोनों तरफ जो है सेम है। तो आप लोग क्या करना, जो जिस भी, अ, सॉन्ग्स के ऊपर आप रील्स बना रहे हो ना, उसके ऑडियो पर क्लिक करना और फिर जितने भी रील्स बना होगा ना उसके सबसे ज़्यादा व्यूज़ जिस पर आया है उस वाले रील्स को क्लिक करना है।
उस वाले रील्स पर क्लिक करने के बाद फिर आपको वहाँ पर टैग्स मिलेगा, तो वो टैग्स को आपको क्या करना है, कॉपी कर लेना है। अगर वहाँ पर सात आठ टैग्स, टैग्स है अगर हैशटैग्स, तो आपको सिर्फ 2 से 3 लेना है। उसके बाद और एक देखना है कौन से मिलियन में व्यूज़ है, उसका भी टैग्स लेना है 2-3। फिर उसका और एक देखना है कि कौन से मिलियन में व्यूज़ है, फिर उसका भी 2-3 टैग्स ले लेना है। ऐसे कर करके अपने एक वी-, एक रील्स पे 6 से 7 टैग्स अपलोड करना है। अब देखिए इसका बेनिफिट क्या है। तो देखिए वो जो टैग्स डाल के जो इतना मिलियन मिलियन में व्यूज़ लाया है, तो इंस्टाग्राम क्या करता है कि वो जो टैग्स है ना वो काफ़ी सारे लोगों के पास भेज देता है, जो भी अपलोड करते हैं, यानी कि जो सर्च करते हैं लोग, इंस्टाग्राम के एल्गोरिदम क्या करता है सभी के पास जो है सेंड कर देते हैं। तो आपने जो है जितने भी मिलियंस वाले रील्स का जो टैग्स है जो वायरल हुआ है वो क्या किया आपने इकट्ठा किए और अपने एक ही वीडियो में अपलोड किए। तो इंस्टाग्राम क्या करेगा ये कि एल्गोरिदम क्या करेगा इंस्टाग्राम के कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वो शेयर करेगा, एक साथ रील्स को शेयर करेगा और आपके रील्स पर जो है भर भर के व्यूज़ आएगा और लाइक्स भी आएगा। तो आप लोग इसी तरह से जो है टैग्स यूज़ कर सकते हो, ठीक है। आपको ज़्यादा भी टैग्स यूज़ नहीं करना है, कम से कम 7 से 8 टैग से आपको हैशटैग से यूज़ करना है, इसके ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। क्योंकि क्या होता है कि इंस्टाग्राम के जो एल्गोरिदम है वो फिर पता, वो फिर क्या सोचने लगता है कि ये जो है कोई फेक अकाउंट है, ओके, ज़्यादा हमें हैशटैग यूज़ नहीं करना चाहिए। उसके बाद नंबर थर्ड ट्रिक, देखिए इस पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करिए, मैं क्या बोलना चाहता हूँ। जो भी वायरल रील्स चलता है, ठीक है, उस पर जो है रील्स बनाने की कोशिश करिए। आप लोग क्या करते हो, पुराने से पुराने जो सॉन्ग्स होता है उस पर रील्स बनाते हैं और फिर बोलते हैं कि वायरल नहीं होता है। तो गाइज जो वायरल मतलब जो ट्रेंडिंग पे जो रील्स चलता है ना, उसी पर जो है रील्स बनाने की कोशिश करो। और हाँ, सभी से यूनिक बनाने की कोशिश करो। अगर सभी लोग एक ही जैसे बना रहे तो आप एक ही जैसे मत बनाओ, थोड़ा सा यूनिक बनाने की कोशिश करो। उससे क्या होता है कि वो जो है फिर वायरल में चले जाता है। वो वायरल में चले जाने के बाद क्या होता है, फिर वो ट्रेंडिंग में आता है। अब जैसे कि वो आ, क्या बोलता है वो पुष्पा का जो अभी बीच में ट्रेंडिंग पे चल रहा था, ठीक है, मैं झुकेगा नहीं ये वो वो सब। उसके बाद आ, और एक है ना वो पुष्पा का वो जो एक डायलॉग है, हाँ मैं तेरे तरफ देखने रही थी इसलिए तू कावरा वावरा हो रहा था, तो उसके जगह पे एक दूसरा निकला था ना, मैं तेरे तरफ इसलिए देखने रहे थे क्योंकि तू चूतिया वूतिया लग रहा था, ये वो सब जो देखिए ये ट्रेंडिंग पे था, ये वायरल था, इसलिए ये जो है उस पर ही आपको रील्स बनाना होगा जो वायरल पे चल रहा है, जो ट्रेंडिंग पे चल रहा है, तभी देखना कि आपका रील्स जो है वायरल होगा। और हाँ, जो ट्रेंडिंग पे रील्स बनाते हो ना तो उसका एक फायदा है, पता है क्या है, अगर आपने बना लिया और वो वायरल भी हो जाए तो उसके बाद का जो रील्स डालोगे ना वो भी वायरल हो जाता है। तो आपको सबसे पहले यही ध्यान देना है कि सभी से यूनिक बनाना है हमें। अगर आप खुद का डायलॉग भी ले रहे हो, वहाँ पर खुद का यूनिक ले रहे तो भी लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ से क्या होता है कि वायरल होता है रील्स। तो दोस्तों आपको जो है थोड़ा यूनिक बनाना है एंड जो ट्रेंडिंग पे चल रहा है आपको उसी पर रील्स बना के अपलोड करके देखना है। ये तीन ट्रिक्स अगर आपने अपलोड यानी कि यूज़ कर लिया ना तो रील्स वायरल होने से कोई नहीं रोक सकता। क्योंकि मुझे इंस्टाग्राम पर काफ़ी लोग जो है मैसेज किए, ईमेल थ्रू भी मैसेज किए कि भाई हमारा रील्स वायरल नहीं हो रहा, इसके ऊपर एक टॉपिक यानी कि एक वीडियो बना दीजिए। तो गाइज ये तीन ट्रिक्स आप लोग ज़रूर से ज़रूर यूज़ करो और फिर मुझे रिजल्ट रिजल्ट बताओ कि क्या है। और हाँ, अगर आपने कुछ यूनिक बनाए तो इंस्टाग्राम पर जो है मुझे यानी कि जो स्टोरी पर डालोगे तो वहाँ पर मुझे हैशटैग से टैग कर देना, मुझे hashtag I G Debjyoti official, ये रहा मेरा आईडी, मुझे टैग कर देना और मैं देखूंगा कि किस तरह से आपका यूनिक है और वायरल होगा कि नहीं होगा। तो मैं आपको चेक करके तुरंत आपको मैं रिप्लाई भी करूंगा, ऑलराइट, और मेरे स्टेटस पे भी लगाऊंगा वो। तो I hope कि गाइस आपको ये तीनों ट्रिक जो है पसंद आए, एक बार ज़रूर यूज़ करिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा आपको। तो चलिए फिर हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, एंड तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।